हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल। तो आज के video में आपको IAMO Bazaar में Joining कैसे करना है, kyc कैसे करनी है और एक सौ निन्यानवे रुपये से अपने आईडी को टॉपअप कैसे करना है। तो दोस्तों हर एक प्रोसेस इस video में लाइव करके दिखाने वाला हूं, तो आपको ज़रूर देखना चाहिए। इसमें आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं छोड़ने वाला हूँ। तो Joining का process सबसे पहले आपको बताने वाला हूँ, उसके बाद kyc का, उसके बाद एक सौ निन्यानवे रुपये से आईडी एक्टिवेट करने का प्रोसेस बताऊँगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप इसको सिंपल तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको डाउनलोड करने के लिए तो मैं आपको बता दिया लिंक डिस्क्रिप्शन, वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने अपने फ़ोन में पहले से ही डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो मैं इस, इसको ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों ये बहुत ही सही कंपनी है, इसमें आपको शॉपिंग करने के लिए भी बहुत ही बढ़िया आपको बनाया गया है सिस्टम, तो आपको अच्छा खासा कैशबैक भी इससे मिलेगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ से आपको ये, ये सब स्किप करते रहना है। इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए click here to sign up का आपको ऑप्शन दिया जाएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे रेफरल नंबर यहाँ पे डालने के लिए आप जिसके साथ काम जुड़ना चाहते हैं उसका नंबर यहाँ पे डालेंगे, यानी कि मैं अपना नंबर यहाँ पे डाल लेता हूँ क्योंकि मैं अपने फ्रेंड का आईडी लगा रहा हूँ और वो फ्रेंड जो है कि मेरे साथ काम करना चाहता है। जो भी लोग मेरे साथ काम करना चाहते हैं तो उनको ये आपको ध्यान से सुनना है, नवासी सत्तावन एक सौ अट्ठारह नौ सौ छत्तीस, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर भी है, आप मुझसे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ये रेफर नंबर है, इसको आपको डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे इंटर your phone number, यानी कि आप जिस बंदे को की आईडी यहाँ पे लगा रहे हैं उसका यहाँ पे फ़ोन नंबर डालना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको मैं डिस्क्रिप्शन में ग्रुप का लिंक भी दिया हूँ, जो भी अपडेट होगा IAMO Bazaar से मैं आपको हर एक अपडेट दूंगा वहाँ पे, तो आपको वहाँ से भी आपको ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना है। इसके बाद इंटर your phone number में अपना नंबर डालना है और रेफरल नंबर में ये आपको नंबर आपको कहीं पे लिख लेना है, ये डालना है। उसके बाद वेरीफाई पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे एक ओटीपी जाएगी इस नंबर पे, ये जो नवासी अड़तालीस जीरो निन्यानवे छियालीस एट है, ये मेरे फ्रेंड का नंबर है, तो इस पे एक ओटीपी जाएगा। तो ये ओटीपी आ गई, मैं इसको भर फिल करके उसको सही कर दिया।
यहाँ पे देखिए कंज्यूमर रजिस्ट्रेशन, यानी कि यहाँ पे अपना फुल नेम डालना है। आपको ये भी ध्यान देना है कि जो आपका डॉक्यूमेंट्स पे नाम है वही यहाँ पे आपको फिल करना है। जी हाँ दोस्तों, तो मैं अपना जो है कि नेम यहाँ पे भर लेता हूँ। सॉरी, देखिए दोस्तों, जो मैंने आपको बताया कि डॉक्यूमेंट्स में जो आपका आधार कार्ड यानी कि पैन कार्ड पे जो भी नाम है वही भरिएगा। यहाँ पे मैं अपना पता भर लेता हूँ। यहाँ पे ये डाटा थोड़ा सा स्लो होने के बाद तो, तो मैं यहाँ पे अपना एक पासवर्ड भी बना लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर कर देता हूँ। ये हो गया, तो मैं यहाँ पे वही नंबर यहाँ पे फिल कर देता हूँ। यहाँ पे जो नंबर रजिस्टर किया जिस पे ओटीपी गया था वो नंबर यहाँ पे डाल लिया और पासवर्ड डाल लिया। तो इसके बाद लॉगिन कर देते हैं। दोस्तों मेरा डाटा थोड़ा स्लो है तो इसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया। देखिए यहाँ पे ये लॉगिन हो गया। इसके बाद ये इनका यहाँ पे लेवल इनकम यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपको कॉर्नर में चले जाना है, ये ऊपर की तरफ जहाँ पे बलिया लिखा हुआ है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे व्यू एडिट प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए आपको सब कुछ मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ यहाँ पे KYC। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं KYC का। Joining का process तो आप लोग देख लिए, फिर आप KYC का भी प्रोसेस हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन में एडिट पे आपको चले जाना है। सबसे पहले यहाँ पे फर्स्ट नेम में आपको आधार कार्ड पे जो फर्स्ट नेम होगा उसको डाल लीजिएगा, इंटर लास्ट नेम। उसके बाद ईमेल आईडी एक अपना सही सही, इंटर your DOB यानी कि जो आपका डॉक्यूमेंट्स पे है उसको यहाँ से एडिट कर लीजिएगा, सही सही फिल कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे मेल या फीमेल आपको सिलेक्ट करना है। ध्यान रहे दोस्तों, सब कुछ आपको जो डॉक्यूमेंट्स में है आधार कार्ड पैन कार्ड पे वही आपको फिल करना है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे फीमेल, बैंक डिटेल्स में आपको आपके पास जो भी बैंक है उसको अब मैंने अपना पेटीएम पेमेंट्स बैंक का डाला है। यहाँ पे सब कुछ देखिए फिल कर लिया है। तो मैं यहाँ पे सब कुछ अच्छे से फिल कर लिया हूँ। तो आपको भी यहाँ पे यहाँ पे अपना K Y I F C code, enter your branch name, तो ये सब अपना बैंक नेम, अकाउंट होल्डर नेम, अपना अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर यहाँ पे फिल करना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपलोड करने के लिए अकाउंट का पा, पासबुक का एक फ़ोटो लगेगा तो उसको अपलोड कर लीजिएगा, सिंपल सा है। तो उसके बाद यहाँ से देखिए हर एक चीज़ आपको सेव करते जाना है। पहले इसको एडिट करने के बाद इसको सेव करना है, उसके बाद यहाँ से इसको भी एडिट करने के बाद इसको भी सेव करते जाना है। KYC डिटेल्स में आपको अपना आधार कार्ड लेना है, एडिट पे चले जाना है, यहाँ पे इंटर योर आधार नंबर डालना है, सही सही फिल कर लीजिएगा। Enter your K Y C holder name. उसके बाद आधार कार्ड का एक फ़ोटो लगेगा फ्रंट साइड का, फ्रंट साइड। तो दोस्तों उसको भी आप लोग क्लिक करके इसको भी यहाँ से ले लीजिएगा। उसके बाद इसको भी सेव कर लीजिएगा, ये भी सेव हो गया। एडिट पे फिर से आपको पैन कार्ड डिटेल्स पे आना है, अपना पैन नंबर डालना है यहाँ पे, अपना enter PAN card holder name, यहाँ पे सब कुछ पैन कार्ड का एक फ़ोटो क्लिक करना है, उसको भी अपलोड कर देना है। उसके बाद सेव पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये जो प्रोसेस है सात दिन से पहले ही हो जाएगा। यहाँ पे लिया लिखा गया your bank verification will be done within seven days. तो दोस्तों जितना भी प्रोसेस है सात दिन से पहले ही हो जाएगा, यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो मैंने तो यहाँ पे अपनी KYC भैया कर ली है। तो इसके बाद हम ये वैलेट पे चले जाते हैं अपने। यहाँ पे ज़ीरो रुपये दिखा रहा है भैया। पासबुक का भी यहाँ पे ऑप्शन है। तो please do your KYC verification for wallet transaction. तो दोस्तों ये जब के KYC हो जाएगा तभी ये एक्टिवेट होगा, तो सात दिन से पहले ही हो जाता है दोस्तों। तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिए। उसके बाद जैसे ही हो जाएगा उसके बाद सब्सक्राइब नाउ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको गूगल पे फ़ोन पे का ऑप्शन दिया जाएगा, पे पैसा पेमेंट कर देंगे, आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाएगी। तो दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर लीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको IAMO Bazaar से रिलेटेड और बिजनेस से जुड़ी हर एक अपडेट मिलती रहेंगी। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।